अच्छा तुम मॉक टेस्ट देते तो हो बट तुम्हारे मॉक टेस्ट के अंदर मार्क्स इंक्रीज नहीं हो पा रहे हैं, यही प्रॉब्लम है ना। ये प्रॉब्लम पता है क्यों है? क्योंकि तुम्हें मॉक टेस्ट देने का सही तरीका नहीं आता। तुम मॉक टेस्ट देते तो हो बट उसके बाद उसका एनालिसिस नहीं करते, यही सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। चाहे तुम कितने मॉक टेस्ट दे लो, जब तक तुम्हें मॉक टेस्ट देने का सही तरीका नहीं आएगा, मार्क्स कभी इंक्रीज नहीं हो सकते। सो हाय एवरीवन, मेरा नाम है Prashant, mentor of thousands of students, और आज बात कर रहे हैं मॉक टेस्ट स्ट्रेटेजी की। बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो आप सभी के लिए, क्योंकि सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है ना कि आपके मार्क्स मॉक टेस्ट के अंदर इंक्रीज नहीं हो पाते हैं। देखो रियलिटी तो ये है ना कि 80% बच्चे तो मॉक टेस्ट देते ही नहीं है। उनकी मॉक टेस्ट का कीड़ा पता है कब जगता है? जब एग्जाम में 2-3 महीने होते हैं, फिर वो सोचते हैं अरे यार मेरे सारे दोस्त मॉक टेस्ट दे रहे हैं, मुझे भी देने चाहिए। जबकि कुछ बच्चे होते हैं जो कि पूरे साल भर मॉक टेस्ट देते हैं, बट उन्हें मॉक टेस्ट देने का सही तरीका नहीं आता। सबसे पहले तो आपको कमेंट में ये बताना है मुझे, क्या आप सच में मॉक टेस्ट देते हो? देखो मुझे मॉक टेस्ट की इंपॉर्टेंस बताने की जरूरत नहीं है, तुम्हें पता है यार, तुम्हारे टीचर्स ने तुम्हें बताई हुई है कि मॉक टेस्ट कितने इंपॉर्टेंट है। अभी कमेंट में बताओ, क्या तुम सच में मॉक टेस्ट देते हो? हर वीक के अंदर, 2 वीक के अंदर एक मॉक टेस्ट दे रहे हो? अगर दे रहे हो तो यस लिखना, अगर नहीं देते तो रियलिटी के साथ नो लिखना। ये नो लिखोगे तो तुम्हें रियलाइज कराएगा ये नो कि तुम कहीं ना कहीं थोड़ा पीछे हो गए हो और तुम्हें मॉक टेस्ट देने चाहिए। अब ये जो मॉक टेस्ट वाली चीज है ना, इसको एक थोड़ी छोटी सी एक स्टोरी के साथ आपको समझाता हूँ। बहुत प्यारी स्टोरी है। ये स्टोरी है दो स्टूडेंट्स की, एक स्टूडेंट थी प्रिया, एक स्टूडेंट था रोहित, और ये रियल स्टोरी है। देखो ये दो स्टूडेंट थे, ये दोनों ही Neet के ड्रॉपर स्टूडेंट थे। अब क्या हुआ ना कि ये जो प्रिया थी ना, इसके पढ़ने का तरीका बड़ा अच्छा था। ये क्या करती थी ना कि ये जो मॉक टेस्ट है ना, पूरे साल भर एक कोचिंग के अंदर ये एनरोल्ड थी और उसने पूरे साल भर मॉक टेस्ट दिए। आपकी कोचिंग के अंदर भी मॉक टेस्ट होते होंगे, हर 2 वीक के अंदर आपके मॉक टेस्ट होते होंगे, लास्ट के टाइम में बहुत ज्यादा मॉक टेस्ट होते होंगे। तो इसने एक भी मॉक टेस्ट स्किप नहीं करा और ये मॉक टेस्ट हर एक मॉक टेस्ट देती थी। जबकि ये जो रोहित था ना, ये मॉक टेस्ट नहीं दिए इसने, पूरे साल भर नहीं दिए। एग्जाम से 2 महीने पहले इसने फुल लेंथ मॉक टेस्ट दिए, जो पूरे सिलेबस वाले मॉक टेस्ट होते हैं इसने ये दिए। इसने एक भी टॉपिक वाइज मॉक टेस्ट नहीं दिया, जबकि इसने सारे मॉक टेस्ट दिए। रिजल्ट जब आया तुम शॉक हो जाओगे, इसके नंबर आए 605, इसके नंबर आए 602, केवल 3 नंबर का डिफरेंस। अब तुम सोचो इसने तो पूरे साल भर मॉक टेस्ट दिए यार, फिर भी इसके पास इतने ही नंबर आए, 3 नंबर का डिफरेंस आया दोनों में। ऐसा अलग क्या हुआ? इसने तो मॉक टेस्ट नहीं दिए तब भी इसके इतने नंबर कैसे आ गए? तो पता है प्रॉब्लम क्या थी? प्रॉब्लम थी प्रिया के मॉक टेस्ट अटेम्प्टिंग स्ट्रेटेजी के अंदर। प्रिया ने मॉक टेस्ट तो दिए बट कभी एनालाइज नहीं करा। मॉक टेस्ट सारे दिए बट कभी एनालाइज नहीं करा, और जो मॉक टेस्ट दिए वो गलत मॉक टेस्ट दिए। हाँ गलत। देखो बहुत सारी ऐसी कोचिंग इंडस्ट्री के अंदर ऐसी कितनी सारी कोचिंग्स है जो कि गलत मॉक टेस्ट बनाती हैं। गलत से मेरा मतलब है Neet के पेपर से इररेलेवेंट पेपर बनाना। इररेलेवेंट क्या होता है? जैसे Neet इस प्रकार के सवाल पूछती है, बट बहुत सारे कोचिंग ना बहुत टफ पेपर बनाते हैं, बहुत ज्यादा टफ, और बहुत सारी कोचिंग है जो कि बहुत आसान पेपर बनाती है। तो अगर आपके कोचिंग वाले एक इररेलेवेंट टेस्ट आपको दे रहे हैं तो आपका भी हाल प्रिया जैसा हो सकता है। अब यहाँ पर किसी कोचिंग का नाम नहीं लूंगा, किसी कोचिंग को ये नहीं बोलूंगा इनका मॉक टेस्ट बहुत अच्छा है, इनका मॉक टेस्ट बहुत खराब है, क्योंकि अगर मैं ऐसा बोलूंगा तो तुम्हें लगेगा कि यार ये तो पेड प्रमोशन है, है ना। तो ऐसा तो मैं कुछ नहीं बोलूंगा और ना मैं बोलने वाला हूं। बट हाँ, आप अपनी कोचिंग को एनालाइज करो, अपने दोस्तों से पूछो कि यार मैं ये वाली कोचिंग का मॉक टेस्ट दे रहा हूँ, क्या ये सच में सही है, क्या ये रेलेवेंट है। यूट्यूब पे जाकर सर्च कर लेना एक बार, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब बात करते हैं मॉक टेस्ट, ये जो अपना मॉक टेस्ट होता है इसके अटेम्प्टिंग स्ट्रैटेजी क्या होती है, इसके बारे में बिल्कुल डीपली बात कर लेते हैं। पहला स्टेप क्या है, स्टेप वाइज समझाऊंगा, ध्यान से सुनना। पहला स्टेप है सेलेक्ट योर मॉक टेस्ट। देखो तीन टाइप के मॉक टेस्ट होते हैं। पहला होता है हमारा टॉपिक वाइज, दूसरा होता है हमारा सब्जेक्ट वाइज, और तीसरा होता है हमारा फुल सिलेबस। अभी जो फुल सिलेबस है ना, इसको तो तुम भूल जाओ, ये हमें करना है आखिरी के तीन महीने में। मई में आपका पेपर है, तीन महीने पहले जब आप हो तो आपका सिलेबस जब खत्म हो जाए, तीन महीने पहले, अगर सिलेबस खत्म नहीं भी होता तो तीन महीने पहले से फुल मॉक टेस्ट तो लगाने पड़ेंगे, ठीक है। तीन महीने पहले से हम क्या करेंगे, एक ऑल इंडिया टेस्ट सीरीज जिसको हम बोलते हैं ए I T S, किसी भी अच्छे कोचिंग की ए I T S के अंदर एनरोल हो जाना। और याद रखना ए I T S offline होनी चाहिए। हाँ, आपके पांच सात हजार रुपए लग जाएंगे, बट शायद आपका करियर बन जाएगा दोस्त। याद रखना किसी भी अच्छी कोचिंग के ए I T S में लास्ट के तीन महीने के अंदर एनरोल हो जाना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको मॉक टेस्ट की आदत पड़ जाएगी। अब दो चीजें बताता हूं, टॉपिक वाइज और सब्जेक्ट वाइज। अब ये जो दो टेस्ट है ना, ये आप ऑफलाइन भी दे सकते हो, ऑनलाइन भी दे सकते हो। अगर आप किसी ऑफलाइन कोचिंग के अंदर जाते हो जिनके अंदर टेस्ट होते हैं, अच्छी चीज है, कोई दिक्कत नहीं है। बट अगर आपके ऑफलाइन कोचिंग के टेस्ट होते हैं वो बिल्कुल भी अच्छे नहीं है, वो Neet के अकॉर्डिंग नहीं है, तो उन टेस्ट को देना बंद करो और क्या करो, एक अच्छा ऑफलाइन या फिर ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पकड़ो। मैं आपको सजेस्ट करूंगा एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पकड़ो, क्योंकि आजकल ऑनलाइन में जो टेस्ट आ रहे हैं ना बहुत अच्छे आते हैं, बहुत रेलेवेंट आते हैं और बहुत अकॉर्डिंगली, मतलब जो एआई बेस्ड टेस्ट बनाने लगे हैं बहुत अच्छे बनते हैं। तो आपको क्या करना है, टॉपिक वाइज और सब्जेक्ट वाइज ऑनलाइन कोई टेस्ट को आपको देना है, ठीक है। समझ गए, तीन प्रकार के टेस्ट हैं, ये दोनों आप ऑनलाइन दे सकते हो, बट ये जो है ये सिर्फ और सिर्फ ऑफलाइन देना है, ऑनलाइन देने की भूल मत करना, वरना तुम्हारे जब तुम फाइनल टेस्ट में बैठोगे ना तो बहुत ज्यादा तुम्हारे ऊपर प्रेशर आएगा, ठीक है। अगला स्टेप क्या है, अगला स्टेप है कितने मॉक टेस्ट देने चाहिए भैया, ये भी बता दो कितने मॉक टेस्ट। अब इसका आंसर पता है क्या है, इसका आंसर है तुम कितने मॉक टेस्ट एनालाइज कर सकते हो। मुझे बस इतना बता दो कितने मॉक टेस्ट तुम एनालाइज कर सकते हो। अभी तुम मेरे अंदर जोश आया और तुमने बोला भैया एक वीक के अंदर ना मैं तो भैया तीन मॉक टेस्ट दे दूंगा, मैं तो तीन मॉक टेस्ट दे दूंगी। अरे मेरे भाई, अरे मेरी बहन, एक बात बताओ, कितने मॉक टेस्ट एनालाइज कर लोगे? तीनों मॉक टेस्ट को एनालाइज कर लोगे? अभी एनालाइज कैसे करते हैं लास्ट में बताऊंगा, कर लोगे? नहीं कर पाओगे। तो मिनिमम क्या है, वीक में एक टेस्ट दो, बट अगर तुम वीक में एक टेस्ट भी एनालाइज नहीं कर पाते तो दो वीक के अंदर एक टेस्ट दो। उतने टेस्ट देने हैं जितना एनालाइज कर सकते हो। मुझे पता है आपके टीचर बोलते हैं ज्यादा से ज्यादा टेस्ट दो, यार अगर टेस्ट को एनालाइज नहीं करोगे तुम्हारी हालत भी वो लड़की प्रिया जैसी हो जाएगी। तो उतने ही टेस्ट दो जितने तुम एनालाइज कर सकते हो और अच्छे टेस्ट दो। अब अगला स्टेप बढ़ता है, अगला स्टेप क्या है, मॉक टेस्ट एनवायरनमेंट, स्पेशली उन सभी स्टूडेंट्स के लिए जो कि ऑनलाइन पढ़ाई करते हैं या ऑनलाइन टेस्ट देते हैं। दोस्त तुम्हें एक एनवायरनमेंट बनाना पड़ेगा। होता क्या है ना, हमारे पास एनवायरनमेंट नहीं है। ऑफलाइन के अंदर तो हमारे पास बहुत अच्छा एनवायरनमेंट होता है, ऑफलाइन के अंदर सारे बच्चे बैठे होते हैं, हम मॉक टेस्ट में से ओ एम आर भर रहे होते हैं, वो एक अलग चीज है। बट ऑनलाइन के अंदर क्या होता है, मम्मी ने बुला लिया बीच में कि बेटा खाना बन गया, खाना खा ले, तुम जा रहे हो ठीक है यार एक रोटी खा लेता हूँ, मॉक टेस्ट तो बाद में भी दे दूंगा, क्या बड़ी बात है। अगर ऐसे करना है कोई फायदा नहीं है।
कोई फायदा नहीं है। ऑनलाइन मॉक टेस्ट तभी देना जब तुम घर के अंदर टेस्ट वाला एनवायरनमेंट बना सको। टेस्ट वाला एनवायरनमेंट क्या होता है? टेस्ट वाला एनवायरनमेंट होता है अपनी पानी की बोतल वगैरह सब रख ली, दो घंटे के लिए अपने कमरे की कुंडी लगा ली, तीन घंटे के लिए अपने कमरे की कुंडी लगा ली और तुम बस टेस्ट दे रहे हो। बस इस चीज को याद रखना, एनवायरनमेंट बनाओगे तभी ऑनलाइन टेस्ट की वैल्यू है, वरना ऑनलाइन टेस्ट कभी काम नहीं आ पाएगा जब तक तुम एनवायरनमेंट नहीं बना पाओगे। अगला स्टेप क्या है? अगला स्टेप है how to analyse. सबसे बड़ी प्रॉब्लम, एनालाइज करना नहीं आता। अब एनालाइज करने का एक तरीका बता रहा हूँ, एक स्ट्रैटेजी बता रहा हूँ, यूट्यूब पे कहीं नहीं मिलेगी स्ट्रैटेजी। आपको खुद से चार या पांच सवाल पूछने हैं। इमेजिन करो एक टेस्ट आप देके आते हो, फुल मॉक टेस्ट है, मान लो फुल सिलेबस टेस्ट है, आपने देखा ठीक है फिजिक्स में ये गलती थी, केमिस्ट्री में ये गलती थी, बायोलॉजी में ये गलती थी। अब आपको खुद से चार सवाल पूछने हैं, बहुत ध्यान से समझना। पहला सवाल क्या है? कॉन्सेप्ट नहीं आता था क्या? पहला सवाल क्या है? क्या आपको उस जो आपने जो सवाल को गलत करा है या उस सवाल को छोड़ा है, इमेजिन करो एक सवाल था फिजिक्स का करंट इलेक्ट्रिसिटी का, वो आपने गलत कर दिया, तो खुद से पूछो क्या आपको इसका कॉन्सेप्ट नहीं आता था क्या? क्या ये कॉन्सेप्ट नया है क्या? क्या कोचिंग के अंदर कॉन्सेप्ट नहीं पढ़ाया था क्या? अगर आपको लगे कि कॉन्सेप्ट नहीं आता था तो आपको क्या करना है, वो वाला जो टॉपिक है जिसका वो सवाल है, मान लो करंट इलेक्ट्रिसिटी के एक टॉपिक का वो सवाल है, उस टॉपिक को आपको रिवाइज कर लेना है। दूसरा सवाल खुद से पूछना है कि ठीक है कॉन्सेप्ट तो आता था बट क्या मुझे उसका फॉर्मूला याद नहीं रहा, क्या मुझे वो कॉन्सेप्ट याद नहीं रहा, बायोलॉजी का कोई टर्म था आपको याद नहीं आ पाया, तो क्या आपको याद नहीं रहा, क्या हुआ था आपके साथ? सोचो। आप जब मॉक टेस्ट देकर आओगे, एनालाइज करोगे, खुद से दूसरा सवाल पूछोगे क्या मेरी मेमोरी पावर कम है क्या? अगर आपका निकलता है कि हाँ मुझे याद नहीं रही ज्यादातर चीजें, तो आपको क्या करना है, चीजों को बार बार रिवाइज करना है। अगला सवाल आप पूछोगे क्या मैंने सिली या फिर कैलकुलेशन मिस्टेक कर दी क्या? फिजिक्स के क्या मैंने न्यूमेरिकल में कुछ कैलकुलेशन मिस्टेक कर दी क्या? या बायोलॉजी के कुछ मैंने सिली मिस्टेक कर दी क्या? अगर ये कर रहे हो तो कैलकुलेशन पे ज्यादा फोकस करो, सिली मिस्टेक कर रहे हो तो मेडिटेशन पे ज्यादा फोकस करो। मेडिटेशन होगा अगर तुम बिल्कुल स्थिर रहोगे, अगर आपका दिमाग सही रहेगा तो ऑटोमेटिकली सिली मिस्टेक बंद हो जाएंगी। और आखिरी सवाल, क्या आप उस सवाल को इसलिए नहीं कर पाए क्योंकि आपके पास टाइम कम था? आपने उस सवाल को इसलिए छोड़ दिया क्योंकि आपको लगा ये सवाल बहुत ज्यादा लेंदी था और आपके पास टाइम कम था। अगर ये टाइम वाली प्रॉब्लम आ रही है तो कोई दिक्कत नहीं है, ये तो समय के साथ आप सॉल्व कर लोगे। जब आप दो तीन महीने, चार महीने, पांच महीने, छह महीने मॉक टेस्ट दोगे, ये टाइम वाली प्रॉब्लम ऑटोमेटिकली सॉल्व हो जाएगी। मेजर है ये तीन प्रॉब्लम, इन तीन प्रॉब्लम को पकड़ के चलना है। अगर कोई कॉन्सेप्ट आपने नहीं पढ़ा तो खुद से पूछो क्यों नहीं पढ़ा था यार, मेरी कोचिंग के अंदर नहीं पढ़ा है क्या? फिर अगले दिन टीचर के पास जाओ और डाउट पूछ लो कि सर ये वाला कॉन्सेप्ट आपने पढ़ा है नहीं। अगर आपको लगता है कि यार याद नहीं रहा तो अपनी मेमोरी पावर का काम करो यार, रिवाइज करो बार बार, कॉन्सेप्ट्स को रिवाइज करो, आपको पता चल जाएगा कि यार मेरे मॉक टेस्ट में नंबर इसलिए कम आते हैं क्योंकि मेरी रिवीजन पावर बहुत कम है, मेरी मेमोरी पावर बहुत कम है, मैं रिवाइज नहीं कर पाता, मैं रिवाइज नहीं कर पाती। तीसरा क्या था अपना कैलकुलेशन मिस्टेक, इसके लिए तो मैंने आपको बता ही दिया। देखो कैलकुलेशन मिस्टेक जितना प्रैक्टिस करोगे तभी जाकर सही होगी, इसका कोई ऐसा कोई सोल्यूशन नहीं है कि मैं आपको एक जड़ी बूटी खिला दूंगा और आपकी कैलकुलेशन मिस्टेक सही हो जाएगी, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। ये था हमारा स्टेप नंबर फोर। अब एक लास्ट स्टेप बता रहा हूं, एक बोनस स्टेप बता रहा हूं। ये सवाल मुझसे हर एक स्टूडेंट पूछता है, भैया कौन से सब्जेक्ट से मैं मॉक टेस्ट को स्टार्ट करूं, फिजिक्स से, केमिस्ट्री से, बायोलॉजी से? देख आपको यूट्यूब पे बहुत सारी वीडियोस मिलेंगी, ये करो, ये करो, वो करो, वो करो। मैं बस आपको एक नॉर्मल सी बात बता रहा हूँ, जो सब्जेक्ट आपको पसंद है, जो सब्जेक्ट आपको आसान लगता है, केवल और केवल उससे आपको स्टार्ट करना है। क्यों? जब आसान सब्जेक्ट से स्टार्ट करोगे तो आपको पता चलेगा इसके तो क्वेश्चन बन रहे हैं। अच्छा, आपका फेवरेट सब्जेक्ट है बायोलॉजी, आपने बायोलॉजी से स्टार्ट करा, ठीक है यार, बायोलॉजी का पहला सवाल भी हो गया, दूसरा भी हो गया, तीसरा भी हो गया, चौथा भी हो गया, कॉन्फिडेंस आएगा, कॉन्फिडेंस आएगा, वो कॉन्फिडेंस आगे पेपर में काम आएगा। सिंपल सी बात है। आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। ये है मॉक टेस्ट अटेम्प्टिंग स्ट्रैटेजी। जाते जाते एक लास्ट लाइन बोलकर जाऊंगा। देखो, बहुत बार मैंने ऐसे स्टूडेंट्स को देखा है जिनके साथ एक गेम हो जाता है। गेम क्या हो जाता है कि वो अपनी कोचिंग के ऊपर आंख बंद करके विश्वास करे बैठे थे और कोचिंग के अंदर जो टेस्ट था ना वो अच्छा नहीं था, उनके कोचिंग का जो टेस्ट का लेवल था ना वो बहुत कम था, और जब वो Neet के अंदर जाते हैं तो Neet का लेवल अचानक से इंक्रीज हो जाता है, तो कंफ्यूज हो जाते हैं। तो ऐसे आंख बंद करके अपनी कोचिंग पे विश्वास ना करें, अपने दोस्तों से एक बार पूछ लें कि यार मैं इस कोचिंग से मॉक टेस्ट दे रहा हूं या दे रही हूं, क्या इसके मॉक टेस्ट सही हैं, या फिर अगर तुम्हें दोस्तों से नहीं पूछना तो किसी और कोचिंग के मॉक टेस्ट लिया और एक बार सॉल्व करके देख लो, तुम्हें आइडिया लग जाएगा। तो आई होप कि कहीं ना कहीं मॉक टेस्ट अटेम्प्टिंग स्ट्रैटेजी में आपको मदद मिलेगी और इस अटेम्प्टिंग स्ट्रैटेजी से आप जाओगे और Neet को फोड़ कराओगे। शुक्रिया एवरीवन, मेरा नाम है प्रशांत, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर।